नमस्कार, welcome to nursingSmart. nursingSmart के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सब लोगों का स्वागत है। OIL India Limited government of India का एक एंटरप्राइज है और जिसमें NursingOfficer की कुछ पोस्ट्स आई हैं और इसके लिए हम यहाँ पर ब्रीफ में देखने वाले हैं कितनी पोस्ट है और किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए सीरियल नंबर 9 पर ये पोस्ट कोड NTR12023 और ये NursingOfficer की पोस्ट है जिसका पे स्केल जो है वो 32,000 से 1,27,000। एक्चुअली जितनी भी पीएसयू कंपनीज हैं उनके पे स्केल्स जो हैं वो अलग हैं और आप देखोगे कि सर इसके अंदर जो पेमेंट जो है वो क्या इनसे कम बनती है क्या? थोड़ी सी कम है, हालाँकि हमारी 44,900 की बेसिक है 32,000, लेकिन इनमें जो पर्क्स हैं, इनमें जो प्रोजेक्ट अलाउंस हैं वो काफ़ी अच्छे खासे होते हैं, तो इनकी सैलरी जो है बहुत अलग होती है और काफ़ी कॉम्पिटिटिव भी होती है। यहाँ पर आपका जो सबसे बड़ी बात है, यहाँ पर जो एक्स-, जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यानी या तो बीएससी या फिर पोस्ट बेसिक। और साथ में आप जीएनएम के लिए तो एप्लीकेबल ही नहीं है, जीएनएम तो अप्लाई ही नहीं कर सकते। और 2 साल का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए रजिस्ट्रेशन के बाद में। ये सबसे बड़ी बात है। और ऐसे कैंडिडेट्स जो कि लंबे समय से जॉब की तलाश में हैं, एज क्राइटेरिया में फिट बैठते हैं, उनके लिए बहुत ही क्रूशियल वैकेंसी है, क्योंकि यहाँ पर 8 पोस्टें हैं और यहाँ पर कंपटीशन जो है वो बहुत कम हो रह जाता है। और इसमें सिलेक्शन का बहुत सटीक तरीका हम बताएँगे कि किस तरीके से आप आसानी से सेलेक्ट हो सकते हैं इन पोस्ट्स के लिए। ठीक है, तो ये बहुत ही क्रूशियल पोस्ट्स हैं उन कैंडिडेट्स के लिए जिनकी जॉब्स लंबे टाइम से नहीं लग पाई है, डिग्री है और एक्सपीरियंस है। सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, रिजर्वेशन स्टेटस देख लेते हैं, पोस्ट का ब्रेकअप देख लेते हैं हम यहाँ पर कि ये NTR12023 ये आपके NursingOfficer की पोस्ट है, जिसमें जनरल की 4 पोस्ट हैं, पोस्ट हैं, एससी की 1, एसटी की 1 और ओबीसी की 2 पोस्ट हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए कोई पोस्ट यहाँ पर नहीं रहेगी। अगर हम एज लिमिट की बात करें तो जो इस एप्लीकेशन की जो क्लोजिंग डेट है 25 अप्रैल 2023, उसी को क्रूशल डेट माना जाएगा। और NursingOfficer की पोस्ट के लिए जनरल के लिए मैक्सिमम एज क्राइटेरिया जो 32 साल का है, एससी के लिए 37 साल, एसटी के लिए 37 साल और ओबीसी के लिए 35 साल का रहेगा। सिलेक्शन मेथडोलॉजी क्या रहेगी, सीबीटी होगा और इसमें जो सीबीटी में जो क्वेश्चंस हैं वो 3 सेक्शन से आएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 सेक्शंस होंगे। पहले सेक्शन में इंग्लिश लैंग्वेज है और जीके है <clears throat> और जीके में क्वेश्चन जो ऑयल इंडिया से रिलेटेड लिमिटेड से भी रिलेटेड होंगे। 20 क्वेश्चन, अगर 100 क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन डिस्क्राइब नहीं कर रखे हैं, लेकिन 20 क्वेश्चन, 20% यानी 100 क्वेश्चन आते हैं तो 20 क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश और जीके से रहेंगे। 20 क्वेश्चन जो हैं वो रीजनिंग और मैथमेटिक्स से रहेंगे, यानी कि 10 क्वेश्चन इंग्लिश से, 10 क्वेश्चन जीके से, 10 क्वेश्चन रीजनिंग से और 10 क्वेश्चन मैथमेटिक्स से रहेंगे। 40 क्वेश्चन का ये बड़ा सेगमेंट है जिसकी प्रिपरेशन के लिए हम कल आ, कल से इसके लिए हम कोर्स जो है हमारी nursingSmart की ऐप पर OIL India Limited के लिए NursingOfficer के लिए हम आपको अवेलेबल करा देंगे। इसके अलावा 60% जो है वो नर्सिंग का पोर्शन आएगा। और हम आपको बता दें चूँकि इसमें आपसे डिग्री मांगी है, बैचलर डिग्री मांगी है, प्लस उसमें साथ में एक्सपीरियंस आपसे मांग लिया है 2 साल का, तो काफ़ी कंपटीशन कम है। ऐसे कैंडिडेट्स जिनका 2 साल का एक्सपीरियंस है पोस्ट डिग्री, वो इसके लिए अप्लाई कीजिए और इस 40 मार्क्स के सेक्शन पे थोड़ा सा जोर डालिए, आपका सिलेक्शन बहुत ही ईजी है। सीबीटी में ऑब्वियस सी बात है एमसीक्यूज ही होंगे, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। 2 लैंग्वेजेज में आएगा, इंग्लिश और आसामीज में, हिंदी में नहीं होगा। और टाइम जो है, ड्यूरेशन जो है वो दो साल, दो घंटे का होगा। फाइनल सिलेक्शन भी जो सीबीटी में जो मार्क्स होंगे आपके, उसी के बेसिस पर रहना है। इसके लिए आपका जो कंपलसरी डॉक्यूमेंट है वो पहले ही नोट कर लीजिएगा। आपकी बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की मार्कशीट होनी चाहिए, वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए 2 साल का रजिस्ट्रेशन के बाद का, और किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल के साथ में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। अप्लाई करने की बात हो तो आप इस वेबसाइट लिंक पर इसका जो ड्राफ्ट है ये, अ, पीडीएफ है, हम अपनी वेबसाइट www.nursingSmart.org पर भी आपको अवेलेबल करा देंगे और आप इस वेबसाइट पर जाकर के आप अपना ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो है वो दो सौ रुपये फीस है और जीएसटी जो इसमें अलग से रहेगा। और एससी एसटी ईडब्ल्यूएस और पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ के कैंडिडेट्स के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है। नोट करने लायक बात है, S C S T E W S persons के लिए, ई डब्ल्यू एस और पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी फीस नहीं है और जनरल ओबीसी के लिए केवल दो सौ रुपये की फ़ीस है। तो समराइज़ कर दें, NursingOfficer की यहाँ पर 8 पोस्ट हैं जिसके लिए सीबीटी रखेगा OIL India Limited और 40 मार्क्स के जो, अ, 40 मार्क्स का जो सेक्शन है वो इंग्लिश, जीके, मैथ और रीजनिंग से आएगा, जिसकी प्रिपरेशन के लिए कोर्स हमारी, अ, nursingSmart की ऐप पर अवेलेबल करा दिया जाएगा। कल से मीन्स रेगुलरली क्लासेज होंगी और क्वालिटी क्लासेज आपको मिलेंगी कि आप इसमें मैक्सिमम स्कोर कर सकें। ऐसे कैंडिडेट्स जिनका डिग्री है और 2 साल का एक्सपीरियंस है, बहुत ज़्यादा प्रोबेबल है, अगर थोड़ी सी भी तैयारी ठीक से कर ली तो आपके सिलेक्शन को कोई रोक नहीं पाएगा। इस सेशन में इतना ही, मिलेंगे वेरी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.